दहेजनी ग्रासिन कंपनिया रुप्या एक लाक ना फूर्वा मैनेजरे विदेश जवा अने आर्थिक तंग्डी मा भरुच मा ज्वैलर्स ने तियां लूट चलावी पोताना बैसा गरितोंने डोड महीना पहला बिहार्थी बोलावी वाग्रा मा भाड़े रूमा राख्या बरुच भोलाव डेपो पासे थी रुप्या एक लाक नी बाइक चोरी नकली पिस्तोल अने चाकुना साहरे ज्वैलर्स ने तियां लूट करवा माटे गया हता कोरोना कार मा गरी बने मध्यम वर्ग तेनी परिवार नी रोजिन्दी जरूर्यात संतोस्वाजिया महिनत करी आकाश पातार एक करेरे हो छे त्यारे एक लाक नो पगारदार मैनेजर भरुच नी नामांकित कम्पनी नी नोकरी छोडी विदेश जवानी गेल छाए ज्वेलर्स नी दुकान मा लूट नो प्लान घडतो होवानी चोकाव नारी घटना सामयावी छे घटनानी हकिकत एवी छे कि गुरुवारे भरुच शहना जाडेश्वर रोड उपर आवेला श्री निकेतन कम्पलेक्स मा सुन्दरम ज्वलर्स नी दुकान आवेली छे जाथी सम्यान तरे मूड बिहार नो अने वरस 2015 थी भरुच जिलामा रहतो तेमज अलग-अलग कम्पनी मा मैनेजर पदे फरज बजावतो एकद्रिस वरस नो अमन कुमार सिंग काउशल किशोर सिंग राजपूत फरज बजावतो हतो विदेश मा कोई कम्पनी मा तेनी नोकरी नक्की थाई जता तेने दहेजनी बिल्ला ग्रासिम कम्पनी मा थी वरस 2021 मैनेजर पदे थी राजी नामों आपी दितु हतो रुप्या नेव हजार थी एक लाखनी नोकरी आयूवा ने छोड़ी दिती हती ते कम्पनी मा नोटिस पेरियाड उपर हतो ने विदेश चवा प्रयतनों कर रहे हतो जोके लोकडाउन ना लिदे मैनेजर तरीके फरच बजावतों ने भरुच मा हाल अभ्योदई हाइटस मा रहतो अमन कुमार कोरोना ने कारणे विदेश चवा शक्यो नहातो ते आर्थिक भीस मा आवी जवा साथे विदेश चवा माटे मूडी भेगी करवा माटे जाडेश्वर मा वार तहवारे सोनु खरेद्वा जतो होई लूट नो प्लान घड़ी काडियो हतो बिहार थी बे साग्रितों 21 वर्षिये चंदन कुमार सुभास कुष्वा अने मुखेश कुमार सोनी ने बुलावी वागराना वडदला गामे रूम भाड़े अपावी हती लूट माटे भरुष्णा भूलाव स्थित स्टी डेपो पासे थी एक लाखनी अपाची बाईक चोरी करी हती जे बात चाइनीज बनावटनी बनावती पिस्तोल चप्पुना जोरे गुरुवारे लूट करवा त्राणी जाड़ेश्वर सुन्दरम ज्वलर्स ने त्यां गया हता जोके हाजर कर्मचारी नी समय सुचक्ता आने बहादुरीना कारणे लूटनों खेल उंधो पड़ियो हतो त्राणी ने भागवानों वारव आवयो हतो गटना मा बे जागरुत लोकों नी सतर्गता आने सी डिविजन पोलीस डीस्टाप सहित नी समय सुचक्ता थी एक आरोपी स्थर्ड नजित्ती ज्यारे एक अंकलिश्वर रेल्वी स्टेशन अने त्री जो भरुच नी श्रवन चोक्डि थी मात्र पोना बे कल्लाक मा त्राणी आरोपियों नी धर पकड़ सा थे तेमने पासे थी त्राण मोबाइल चोरी नी बाइक चप्पू अने चाइनीज पिस्तोल कपचे कराई छे आज रोज दौपेर में साड़े बारा बजे के आसपास जाडेश्वर इस्तित सुन्दरम ज्वैलर्स में तीन लोगों ने ग्रहक बनकर सोने चांदी की लूट का प्रयास किया जैसी सूचनाय सामने आई उसके अनुसार एक वेक्ती ने जो वहाँ पे शौप की पर था उसके मूँ को दबा कर उसको काउंटर पे धकेला दूसरे वेक्ती ने चाकू जैसा धारदार हतियार निकाला और तीसरे ने एक पिस्टोल जैसा हतियार निकाला और सोने चांदी की लूट करने का प्रयास किया ये एक अत्यान्त गंबीर और संगीन मामला था जैसे ही सूचना मिली वैसे ही वहाँ पर सी डिविजन पुलिस स्टेशन में योग्य कल्मों के तहत ओफेंस रेस्टर किया गया संपूर्ण जिले में नाकाबंदी करवा दी गई आस-पास के जिलो में भी सूचना दे दी गई नाकाबंदी करवाई गई और स्टेट कंट्रोल रूम को भी सूचना दे कर रेड जारी करवाय गया जैसा कि आप जानते हैं कि तीनों आरोपी शौपकीपर के द्वारा संगर्श करने पर और शोर करने के चलते वहां से फरार हो गए इस रेड अलर्ट के चलते और भरुज जिले पुलिस की तमाम टीम है LCB, SOG, A Division, B Division, C Division, अंक्लेश्वर सिटी ऐसे करके भरुज की तमाम पुलिस टेशनों में नाकाबंदी की गई और तमाम टीमों को सक्रिय किया गया स्थानिक लोगों के सहयोग से और पुलिस की जागरुकता के चलते एक व्यक्ति को बनाविस्थल से पकड़ा गया तथा अन्य दो व्यक्तियों को भी साड़े बारा से दो पंद्रा तक चलाएगे ऑपरेशन में जो कि ऑपरेशन एक घंटा 45 मिनट चला अन्य दो व्यक्तियों की भी धर पकड़ करने में बरुज पुलिस को सफलता प्राप्त हुई इसमें से एक व्यक्ति को अंक्लेश्वर सिटी रेलवे स्टेशन से गिरफतार करने में सफलता प्राप्त हुई तथा दूसरे व्यक्ति को श्रवन चोकड़ी से गिरफतार किया गया जिन तीनों व्यक्तियों को गिरफतार किया गया उनके नाम इस प्रकार है जो इस गुना का मास्टर माइंड है उसका नाम है अमन सिंग राजपूत जो की बिहार के मूलत है शीवान का रहने वाला है और भरुच में 2015 से रह रहा है भरुच में उसका इस्थानिय पता है अभ्योदे सोसाइटी में फ्लैट B304 जो अन्य दो आरोपी हैं उसका नाम है मुकेश कुमार सोनी जिसकी عمر 27 साल है वह भरुच में वाडदला में रहता है और मूलत है गोपाल गंज भिहार का है तीसरा जो आरोपी है उसका नाम है चंदन कुमार खुश्वाहा यह मूलता शिवान का रहने वाला है और यह भी भरतमान में भरुष में भड़दला में रहता है इन तीनों आरोपियों से जो मुद्दामाल बरामत किया गया वो है कपाचे मोटर साइकल जो की चोरी की है तीन मुबाइल फोन चप्पू जैसा धारदार हतियार और एक बनावटी पिस्टर जो की बनावटी हतियार है यह मुद्दामाल की कुल कीमत लगबग एक लाग सोला हजार होती है जो इन से बरामत किया गया जो गुना को इन लोगों ने जो अन्जाम दिया वो इसका कुछ वो इस प्रकार है इसका जो मुख्यत है मास्टर माइंड है अमन सिंग राजपूत वह है 2015 से भरुच में सी कंपनी में अपलाई करने के इसने अपलाई किया और उसके चलते इस कंपनी से उसने इस्तिफा दे दिया परंतु कोरोना महमारी के चलते वह है विदेश नहीं जा पाया और वह है वरतमान में पिछले दो महीने से नोटिस पीरिट पे था आर्थिक तंगी जैसा कि उसने तहकीकात में कबूल किया कि आर्थिक तंगी के चलते उसने अपने इन दो सहयोगियों को बिहार से बुलाया एक शिवान से और एक कोपाल गंच बिहार से और इन दोनों को डेड़ महीने पहले उसने बड़दला स्थित किसी किराय के घर में रखा डेड़ महीने से इसका सुंदरम जोयलर्स में आना जाना लगा था और इन्होंने सुंदरम जोयलर्स को इसलिए टार्गेट किया इस गुणा में इन्होंने एक अपाचे मोटर साइकल चोरी की जिसके लिए तपास करने पर जानकारी प्राब्त हुई कि बोला वैस्टी डेपो के सामने से यह मॉंटर साइकल चोरी की गी थी इस मॉंटर साइकल का उप्योग करते हुए इन तीनों व्यक्तियों ने आज इस गुना को अंजाम देने की कोशिश की जिसमें भरुच पुलिस को स्थानिक लोगों के सहयोग से एवं टेकनिकल और हुमन इंटेलिजेंस की मदद से इस गुना को गिनती के कलाक्त में मतलब की एक घंटे पेंतालिस मिनिट में तीनों आरोपियों की धर पकड़ करने में सफलता प्राप्त हुई है साथी साथ मैं है भी स्पष्ट करना चाहता हूँ कि इस गुना में जिस स्थानिक नागरिकों के द्वारा जिन स्थानिक नागरिकों के द्वारा पुलिस को सहयोग दिया गया उन स्थानिक नाग्रियोकों का योगे समय पर भरुच जिला पुलिस अधिक्षक के द्वारा समान किया जाएगा भरुच पुलिस भरुच की जनता की सुरक्षा के लिए संपत्ति की सुरक्षा के लिए समरपित है अभी तक जितनी तपास हुई है, आज इनकी धर्पकड हुई है, उसमें अभी तक यही समझ में आया है जो में जो अरूपी है, हमन सिंग राजपूत। उसने आर्थिक तंगी के चलते इन दो लोगों को बुलाया है और अमन सिंग राजपूत का कोई इतियास हमारे रिकॉर्ड में अभी तक सामने नहीं आया है लेकिन अगर ऐसी कोई सूचना मिलती है तो उससे समय पर आपको अवगत किया जाएगा